तारे सितारे वाम गरहन अक्षत्र बदलते हैं अपनी चालो रेश्ट्रो गुरुजी बताते हैं आपकी जन्मराशी का हाल मित्रो आज आपको हम बताने जा रहे हैं देनिक राशी फल दिनांक 20 अगस्त 2024 मंगलबार के दिन का तो आज के देनिक राशी फल के अनुसार आज शुब ग्रहों की द्रिश्टीवा भगवान हनुमान जी की क्रपा से आज 12 में से 5 राशी वालों को भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा इन 5 राशियों में आज है मेश, वरशब, सिम्व, कन्या और धनुराशी वाले लोग वही अन्य राशी वालों को आज मिले जुले परिणाम मिलेंगे तो मित्रो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत थे आपके अपने ही चैनल एश्ट्रो गुरुजी में यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ये दिन नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे आप नित्यका राशी फल नही नहीं ज्यानवर धक जानकारिया हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें तो आज भादर पदमास कृष्ण पक्ष की प्रती पदा तिथी है मंगलवार का दिन है और आज दिन की सुरुवात सतभिषा नक्षत्र से होगी और कुम्बर आशी में चंद्रमा का संचरन होगा आज सुर्योदे प्रतहकाल पांच बच के त्रेपन मिनिट पर होगा और सुरियास तसाम के छे बच के पचपन मिनिट पर होगा आज राहुकाल अपरान काल तीन बच के उन्चालिस मिनिट से आरंबो करके सायंकाल पांच बच के सत्रह मिनिट तक राहुकाल रहेगा तो आज राहुकाल के दुरान आप कोई भी शुब मांगलिक वा नया कारिय शुरू नहीं करें इस समय अवधी में किसी भी नई वस्तू की खरीदारी करने से भी बचें आज दिशा सूल रहेगा उत्तर दिशा में तो आज के दिन आप उत्तर दिशा की और मुख करके कोई भी शुब मांगलिक वा नया कारिय अरंबन नहीं करें उत्तर दिसा की यात्रा से भी आप बचें यदि यात्रा करना आज आपके लिए अतियावश्यक हो तो अपने इस्ट देवता की सरद्धा पुरवक पूजा अरादना करके या इस्ट देवता के नाम मंतरों का अधिक से अधिक संख्या में जाब करके यात्रा आप कर सकते हैं और आज का सर्वसरेष्ट महूरत अभीजीत महूरत आरंब होगा प्राता हकाल ग्याराः बच के 58 मिनिट से आरंब हो करके दोपहर बाराः बच के 50 मिनिट तक सर्वसरेष्ट वशुब महूरत रहेगा तो इस महूरत में आप कोई भी शुब मांगलिक वा नया कारिय अरंब कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तु की खरीदारी आप करना चाहते हैं तो इस महूरत में आप कर सकते हैं तो आप जानिए अपनी जन्म राशी के अनुसार आज आपके भागे के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी राशी के अनुसार क्या खास उपाए करना चाहिए में छातकों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा नोकरी में कारेरियत लोगों को विसेत पद परतिष्ठा मिलने के योग है व्यापार करने वालों को व्यापार में अच्छा मुनाफा मिलेगा विध्यारतियों को परिसरम का अच्छा फल मिलेगा किसी महत्वपुर्ण कारी में सफलता के योग है व्यापार में आई बढ़ने के नए इस्तरोतर आपके लिए खुलेंगे प्रप्ति के योग हैं मजदूर वर्ग को रोजगार प्राप्ति के योग हैं और कला अभिनई के छेत्र में समलगन लोगों को सरकार से बहुत बड़ा सम्मान मिल सकेगा नवीन उद्योग धंदे में मित्रों एवं परीजनों का भरपूर सहयोग रहेगा संतान के दाहित्व की पूरती कर पाएंगे शेयर लाटरी दलाली आदी के कारी में समलगन लोगों को कड़ी महनत करना होगी आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है शुब रंग आपका पीला रंग है आज आपको भाग्यशाक का साथ पिचोतर प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका आज का दिन इस प्रकार से है कि आज आपको कोई शुब समाचार मिलेगा किसी महतुपुरुन कारे में सफलता के योग हैं स्वाधिश्ट भोजन की प्राप्ती के भी योग हैं किसी लंबी दूरी की यातरा पर जाने के योग बनेंगे कारी छेतर में अधीर नस्तों से शुक्री आदि में इस्थान परिवर्तन के साथ पदोन नती के योग हैं आपके साहस पराकरम में वरद्धी होगी तकनीकी ज्यान समान प्राप्त करवाएगा किसी महतुपुरुन व्यक्ती से मारगदर्शन एमम सानिध्य मिलेगा सामाजी कारियों में सहयोगी आपके आप्त होगा आज आपका विशिश उपा इस प्रकार से हैं प्रातहकाल इस्थनांकनन के पश्चाद सुंदरन काण का पाठ करें दिन आपका शूब रहेगा अगली राशी है मिथ०्धुन मिथुन राशेवालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा मिजदूर परिवार में किसी नए सदस्य के आगमन के योग हैं, कारी छेतर में नए सहयोगी बनेंगे, किसी राजनेतिक अभियान की कमान आपको मिल सकती है, क्रशी कारिय, आध्यात्मिक कारिय, बोध्धिक कारिय में समलगन लोगों को विशे सफलता एवं उन्नती प्राप्त होगी, नवीन घर में रहने का अवसर मिलेगा, तो आज आपका भाग्यशाली अंक छे है, शुबरंग आपका सफेद रंग है, आज आपको भाग्य का साथ 86 प्रतिसत प्राप्त होगा, आज आपका विशे सुपाई इस प्रकार से है, प्रातहकाल इस नान करने के पस्चाद का दिन इस प्रकार से है, राजनीती में आपके भाशन की, आपके सब्दों की चर्चा होगी, गायन में रूची आपकी बढ़ेगी, व्यापार में आपकी सूच बूच से बड़ी समस्या का हल होगा, किसी विश्वास पात्र व्यक्ति के द्वारा आपको धोका हो सकता है, आपके सतर करहें, रोजी रोजगार में उन्नती होगी, नौकरी में आपकी वाख पटुता से आपके उच्च अधिकारी अत्यदिक प्रभावित रहेंगे, आज यात्रा में नए मित्र आपके बनेंगे, नियाई विवस्था में आपके निरणई की सराहना होगी, भूमी स सुख उत्तम रहेगा, आज आपका भाग्यशाली अंक नो है, शुबरंग आपका बादामी रंग है, आज आपको भाग्य का साथ 81 प्रतिसत प्राप्त होगा, आज आपका विशेश उपाई इस प्रकार से है कि प्रातहकाल इस्नान करने के पस्चात, भगवान हनुमान जी की पूजा करें, सुंदर कान का पाट करें, दिन आपका शुब रहेगा, अगली रासी है सिम्ह, सिम्ह राशेवालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से है, कारी छेत्र में व्यर्थ भाग्दोड बनी रहेगी, आज इविका की तलास में इधर उधर भटकना पड़ सक माता से यकायक अन्बन हो सकती है, और अपने बलबूते पर महत्वपूर्ण कारी को करने और कारी छुमता को बढ़ाने का प्रयत्न अवश्य करें, व्यवाहर को अच्छा बनाई रखें, विध्यारती वर्गी के लिए दिन शुब रहेगा, पड़ाई में अधिक मन लगा करके रखें, अच्छी सफलता मिलेगी, कोट कचरी के मामले में तरक वितरक करने से बचें, अन्यथा विवाद हो सकता है, राजनीती में अपेक्षित जन समर्थन न मिलने से, पराकारण मन खिन रहेगा, कारी छेत्र में उच्छ अधिकारियों से अकारण अन्बन हो सकती ह आज वाहन का प्रयोग विशेश करके सावधानी से करें, तो आज आपका भाग्यशाली अंक 5 है, शुबरंग आपका के सरिया रंग है, आज आपको भाग्य का साथ बहुततर प्रतिसद प्राप्त होगा, आज आपका विशेश उपाई इस प्रकार से है, प्रातहकाल इश् संबंदियों इश्ट मित्रों के सहयोग से कारी छेतर की समस्याएं कम होगी और समाज में उच्छ पद प्रतिष्ठित लोगों के साथ संपरकाप के बनेंगे और अपने उपर विश्वास को बनाए रखें कारी छेतर से जुड़े हुए व्यक्तियों को व्यापार में लाब इवं उन्नती के योग बनेंगे उद्योग के छेतर में समलगन लोगों को परिसरम का फल मिलेगा मन में संतुष्टी रहेगी राजनीती में उच्छ पद अथ्वाजिम्मेदारी मिल सकती है भूमी संबंदी कारियों में आ रही बादाएं सरकारी मदद से दूर हो पाएग और नोकरी आदी में पदोन्नती के साथ मंचाहे स्थान पर तेनाती आपको मिल सकती है आज आपका भागशाली अंकनो है शुबरंगा आपका आसमानी रंग है आज आपको भागशाली अंकनो है शुबरंगा आपका आसमानी रंग है आज आपको भागशाली प्रतिसत प्र तो आज मंगलवार का दिन अधिकांस रूप से आपके लिए सकारात्मक रहेगा पहले से रुके हुए कुछ कारिये बनने की संभावना रहेगी समाज में मान प्रतिष्था में वरत दी होगी सत्रू पक्षा आपके साथ प्रतिष परदा की भावना से विभार करेंगे मिलने के संकेत बन रहे हैं विद्यार्थियों की अध्यन में अभिरूची बढ़ेगी रावर राजनीती में उच्च प्रतिष्था मान सम्मान मिलने के योग हैं आज आपका भाग्यशाली अंकछे हैं शुब रंग आपका सफेद रंग हैं आज आपको भाग्यका साथ 84 प प्राताहकाल इस्नान करने के पश्चाद भगवान हनुमान जी की पूजा करें और उनके समक्ष स्री राम रक्षा इस्तरोत्र का पाट करें दिन आपका शुब रहेगा अगली राशी है व्रश्चिक व्रश्चिक राशी बालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रह रहेंगे नोकरी में अधिनस्तों से निकटता आपके बढ़ेगी व्यापार में किये गए परिवर्तन लापकारी रहेंगे बहुराश्चिरी कंपनियों में कारीरत लोगों को दूर देश वा विदेश जाने का अवसर मिलेगा अपनी महत्तो कांग्षाओं को अधिक नहीं आपको हो सकता है तो आज आपका भघ्यषाली अंक तीन है शुब रंग आपका जामूनी रंग है आज आपको भघ्यका साथ 55 परतिसत प्राप्त होगा आज आपका विशे शुपा इस प्रकार से ही प्राता हका इस्णान कंने के पस्जाद भगवान हनुमान जी के मंदिर म तीन कोने वाला लाल जंडा लगाएं और भगवान हनुमान जी की आराधना करें दिन आपका शुब रहेगा अगली राशी है धनू धनू राशी वालों के नुसर आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आज का दिन थोड़ा संगर स भरा रहेगा बनते बनते कारियों में विग् परचडाव का सामना करना पड़ेगा नोकरी आदी के छेतर में लोगों को अपने सहयोगियों के साथ अधिक तालमेल बनाने की आवशकता रहेगी धेरी रखें क्रोध पर नियंतरन रखें नए व्यापार जल्दबाजी में शुरू नहीं करें सामाजी कारे में अपने सामर् पराप्त होगा आज आपका विशेश उपाई इस प्रकार से है प्रातहकाल इस्नान करने के पश्चाद भगवान हनुमान जी की पूजा करें और हनुमान चालिसा का पांच बार पाठ करें दिन आपका शुब रहेगा अगली राशी है मकर मकर राशी वालों के नुसार कारण मदभेद भी हो सकते हैं किसी महतुपूर्ण कारी में बनते बनते एकदम रोक लग सकती है विरोधी पक्ष राजनीती में विरोधी आपको अपमानित कर सकते हैं किसी व्यापारिक योजना में दूर देश में बसा कोई प्रियजन सहयोगी रहेगा नोकरी में तनाव उम्चिंता के करण नेंद कम आ सकती है, अपने स्वास्त का विशेज ध्यान रखें, तो आज आपका भाग्यशाली अंकचार है, शुबरंग आपका लाल रंग है, आज आपको भाग्यकासा सत्तर प्रतिसत अपराप्त होगा, आज आपका विशेज उपाई इस प्रक से रहेगा, ससुराल पक्षु से सुब समाचार मिलेंगे, परिक्षा प्रतियोगिता में उच्च सफलता के योग है, विदेश भ्रमन की योजना सफल रहेगी, किसी विशिष्ठ व्यक्ति का सहियोग सानिध्धी मिलेगा, राजनीती में पद, प्रतिष्ठा में रहेगी, वाहन खरीदने की अभिलाशा पूर्ण हो सकेगी, रोजगार की तलास पूरी होगी, कारी छेतर में आपके बोद्दिक छमता का लोहा विरोधी भी मानेंगे, और जेल से मुक्त होने के जो जेल में हैं, उनके जेल से मुक्ति के योग हैं, अदालत आदी का निर् अगली राशी है मीन, मीन राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से हैं, आज का दिन अधिक सुख एवं उन्नती दायक रहेगा, किसी लंबी दूरी की यात्रा के योग बन सकते हैं, धार्मे क्रिया कलावकों पिक्वती आपकी रूची बढ़ेगी, कारी छेतर म चली आ रही, विग्नबाधाएं कम होगी, आई के इस्तरोत्र में भी प्रद्धी होगी, व्यवसाई के छेतर में कारीरत व्यक्तियों को नविन व्यवसाई के प्रती अभिरुची बढ़ेगी, राजनीतिक महत्तुकांग्शाओं की पूरती होगी, बहुराश्ट्री कमप आज आपको भाग्य का साथ 81 प्रतिसत प्राप्त होगा, आज आपका विशे सुपाई इस प्रकार से हैं, प्राताहकाल इस्नान करने के पस्चाद भगवान हनुमान जी की पूजा करें और सुन्दर कान का पाट करें, दिन आपका शुब रहेगा, तो मित्रो आशा करता देनिक राशी फल की जानकारी पसंद आई होगी, यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक भशेर अब शकरें, धन्यवाद, जैस्री करश्नमित्रों फिर मिलेंगे झाल